हमारे साथ जुड़ गए हैं। गुड आफ्टरनून Nooresh, बताएं इस घंटे पिक्स कौन सी होगी, बाजार की चाल कहां पर जाती दिख रही है?
सबसे पहले है Aditya Birla Capital, जहां पे अगर हम देखें तो स्टॉक ने एक छोटा ब्रेकआउट दिया है। लास्ट स्विंग हाई था 120.50, 120.50 से 121 का। स्टॉक काफी टाइम से रेंज बाउंड रहा है, बट आज बहुत अच्छे वॉल्यूम्स के साथ ब्रेकआउट हुआ है। टारगेट एक्सपेक्टेशन अगले एक दो दिन में 130 और ओवरऑल 150, स्टॉप लॉस 118। और दूसरा बाय रहेगा Bharti Airtel, जहां पे एक अच्छा बेस बन चुका है 725 730 पे, relative out performance, expecting a breakout towards 820, जहां पे एक नया ऑल टाइम हाई बनना चाहिए। इसमें स्टॉप लॉस रहेगा 730।
ये दो AB Capital और दूसरा स्टॉक कौन सा बताया आपने Nooresh, एक बार फिर दोहरा दें।
Bharti Airtel.
Okay, Bharti Airtel और ठीक है AB Capital. Nooresh, ऐसे में आप क्या रेंज देख रहे हैं? ये तो अभी जो खुश बता रहे थे रेंज वो तो हार्डली 100 पॉइंट्स की है, आपको कहाँ बड़ा सपोर्ट या बड़ा रेजिस्टेंस बाजार के लिए दिख रहा है?
तो अगर देखें तो जो रिसेंट लो था 16,850 निफ्टी पे और दूसरा 35,600 बैंक निफ्टी पे, ये दो मेजर सपोर्ट्स है। और ऊपर में निफ्टी में 17,400 और बैंक निफ्टी में 37,000 37,200, यही रेंज रहनी चाहिए। जब तक ये रेंज के बाहर नहीं निकलते ऐसे ही फ्लिप फ्लॉप मूव्स होते हैं।
ठीक है, शुक्रिया Nooresh ये व्यू बताने के लिए। तो एक टाइट रेंज में रहेगा इस वक्त मार्केट्स, और लेकिन ऐसे में कहाँ ट्रेड करना चाहिए खुश, फिर कौन सी होंगी आपकी स्टॉक पिक्स?
जी हाँ, देखिए यहाँ पे अभी भी ऐसे मार्केट में भी there are some pockets जो बहुत अच्छा परफॉर्म कर रहे हैं। Home financing, home improvement, realty, ये अभी भी जो सेक्टर है या जो ये क्षेत्र है, इनमें अभी भी एक अच्छा बाइंग इंटरेस्ट है। जैसे सुबह हमने कैनफिन की बात की थी, कैनफिन होम्स की, ऐसे मार्केट में भी stock has bounced back and it's trading in the green. So ये एक पॉकेट है जो अच्छा ट्रेड कर रहा है। इसके अलावा दो और सेगमेंट्स हैं जहां पे पॉजिटिविटी के साथ ट्रेड हो रहा है। आपको ध्यान होगा कुछ दिनों पहले हम बात कर रहे थे, the entire engineering space is gearing up for a nice up move. और पहले हमने एबीबी, थर्मैक्स, इन कुछ कॉल्स की बात की थी। आज जो एक स्टॉक इस स्पेस में फिर से एक अच्छा दमखम दिखा रहा है वो है AIA engineering. देखिए जो इसके चार्ट्स हैं, ये जो ट्रेंड लास्ट कुछ सेशंस में पॉजिटिवली टर्न हुआ है, ये आज के मार्केट में भी बरकरार है। एंड this indicates कि ऐसे मार्केट में अगर स्टॉक में स्ट्रेंथ है, which means that there is a lot of buying interest in the stock, कहीं ना कहीं ये अपने नए एक अपमूव के लिए गियर अप हो रहा है। कोई यहाँ पे भी AIA engineering अगर बाय करता है तो इसे 2000 के टारगेट्स के लिए बाय किया जा सकता है and a stop loss of 1820। मेरा सेकंड पिक जो है वो है from the power sector. Again हमने इस स्टॉक के बारे में पहले भी बात की है, which is Godawari power. अब बहुत अच्छे रनअप के बाद एक करेक्शन आया है, एक क्वाइट फेज आया है इस स्टॉक में।
लेकिन आज के और अगर कुछ पिछले दिनों के सेशंस देखें तो स्टॉक एक हल्का सा बाउंस दिखा के वापस एक अपने अप मूव के लिए रेडी हो रहा है। इंडिकेटर्स भी हैं वो अब यहाँ से एक जरा सा पॉजिटिविटी का संकेत दे रहे हैं, suggesting that the stock could move on to retest its previous highs जो स्टॉक ने रिसेंटली बनाए हैं। Godawari Power पे मेरा टारगेट होगा 450 का and the stop loss will be of 420।
खुश हमारे साथ बने रहिए, एक और स्पेशल गेस्ट को जोड़।